किसी भी पौधे की ग्रोथ नहीं हो रही है, काफ़ी समय से जो है फूल इसमें नहीं आ रहे हैं, तो फटाफट जो है हम इस काम को जो है कर लेते हैं। अभी जो है February का टाइम चल रहा है, काफ़ी अच्छा समय है। हमारे जो परमानेंट पौधे होते हैं उनको जो है ट्रीटमेंट करने का तो सबसे पहले हमने क्या करना है, अगर मान लीजिए किसी भी पौधे की ग्रोथ रुकी पड़ी है, शेप सही तरीके से जो है उसकी बढ़त नहीं हो रही है, फूल नहीं आ रहे हैं और काफ़ी समय से एक ही पॉट में लगा हुआ है, तो इस समय जो है आप ये काम कर लीजिए फटाफट। हेलो दोस्तों, आपका मेरे गार्डन में स्वागत है। ये है मेरा देसी hibiscus का पौधा और इसे लगाए हुए कम से कम जो है तीन से चार साल मेरे ख्याल से होने जा रहे हैं और इससे मैंने बहुत सारे जो है पौधे भी प्रोपोगेट कर लिए हैं। लेकिन क्या है, अभी मैंने लास्ट ईयर से जो है अभी इनको रिपोर्ट नहीं किया है और काफ़ी पौधा जो है शेप जो है इसका अच्छे तरीके से नहीं जा रहा है, एक एक तरफ जो है मतलब ज़्यादा भाग रहा है। और अभी विंटर में क्या है, इसकी सारी की सारी जो है पत्तियां गिर गई हैं, नीचे बिल्कुल ही रूट बॉन्ड हो चुका है। तो सबसे पहले देखिए अभी समय है क्या है, अभी February का फर्स्ट वीक चल रहा है, तो इस समय पे हमें क्या है hibiscus के जितने भी पौधे हैं उनको प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है, ताकि इनमें जो है न्यू न्यू ग्रोथ जो है आने शुरू हो जाए। February का मंथ में क्या होता है कि जो पौधों का हार्मोन्स लेवल होता है काफ़ी हाई होता है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा फुटाव होता है। अगर हम पौधे की कटिंग लगाते हैं तो बड़े आसानी से जो है कटिंग चल जाती है और पौधे को रिपोर्ट भी करते हैं तो पौधा जो है बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है। तो ये एक अच्छा समय माना जाता है किसी भी पौधे की प्रूनिंग करने की, कटाई छटाई करने की, शेप में डालने की और क्या है उनको जो है रिपोर्ट करने में। अगर पुराने गमले में काफ़ी समय से लगे हुए हैं तो नया गमला प्रोवाइड करा सकते हैं। अगर उसी गमले में आपने लगाना है तो उनके रूट वगैरह ट्रिम करके दोबारा से जो है हम उसी गमले में जो है पौधे को लगा सकते हैं। तो सबसे अच्छा जो है समय है। तो इसलिए क्या है गार्डन में इस समय बहुत ज़्यादा जो है काम हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे मेरा hibiscus का जो पौधा है इनको मैं पूरा ही जो है हार्ड प्रून कर रही हूँ। देखिए सॉफ्ट प्रून तो हम कभी भी कर सकते हैं, पतली पतली ब्रांचेस हमें कभी भी काट सकते हैं ऊपर की जो टिप्स होती है। लेकिन जो हार्ड प्रून की बात करें यानी कि इस तरीके से, तो इस समय जो है आप कर सकते हैं। तो देखिए मैंने अपने पौधे को क्या है प्रॉपर ही हार्ड जो है प्रून कर लिया और अच्छे तरीके से शेप में डाल दिया। एक मैं चाहती हूँ कि ये छोटे ही हाइट में रहे और काफ़ी बुशी हो और ढेर सारे जो इसमें फ्लावरिंग है, काफ़ी लंबा जो है चला गया था और इनकी जो ब्रांचेस थी काफ़ी अजीब सी हो गई थी, बिल्कुल पतली पतली सी, झुकी झुकी सी। तो अब जो है ये इस पे अच्छे तरीके से जो है ग्रोथ होगी, तो न्यू न्यू ब्रांचेस आएंगी तो वो जो है स्टेबल रहेंगी, शेप में रहेंगी। तो इस तरीके से जो है आप इस समय जो ये काम कर सकते हैं। ये नहीं कि आप hibiscus के पौधे में ही ये काम करें, आप चाहे लेमन के प्लांट है, चाहे और भी कोई फ्लावरिंग प्लांट है, बोगनविलिया हो गया, इन सब पे जो है ये काम जो है आप इस समय जो है कर सकते हैं। तो प्रूनिंग मस्ट है। प्रूनिंग करने के बाद देखिए गमले की मिट्टी जो है की गुड़ाई करना, यानी कि अभी देखिए विंटर में तो आप पंद्रह से बीस दिन में एक बार कर लीजिए, लेकिन समर में आप मंथली बेसिस पे भी करते हैं तो भी चल जाता है।
तो देखिए गमले की मिट्टी की मैं गुड़ाई कर रही हूँ और बारिश के कारण क्या है, मिट्टी जो है अभी भी जो है गिल्ली है। तो अभी मौसम थोड़ा सा स्टेबल हो जाए, रिपोर्टिंग के लिए क्या है पंद्रह February तक थोड़ा सा वेट करें। तो पंद्रह February के बाद जो है मैं इस पौधे को जो है रिपोर्ट जो है करने वाली हूँ इस साल। अ, अभी क्या है मैंने कटाई कर दिया ताकि जो है इनमें नई नई ग्रोथ जो है आनी शुरू हो जाए। जब नई नई ग्रोथ आती है उसके बाद हम प्रून करते हैं तो पौधे थोड़ा सा जो है रिकवर होने में टाइम लेते हैं। इसीलिए क्या है न्यू ग्रोथ आने से पहले ही आपको इस समय जो है यानी कि दिसंबर बोल रही हूँ, जनवरी जनवरी के लास्ट वीक से जो है आप प्रूनिंग जो है कर सकते हैं। तो जैसे ही पंद्रह February आएगा उसके बाद यानी कि बसंत पंचमी के आसपास जो है इसमें न्यू फुटाव जो है आने शुरू हो जाती है और हम ढेर सारी कटिंग भी जो है बना सकते हैं। तो देखिए मैंने पौधे को जो है प्रॉपर प्रून कर लिया। अब जितने भी ये ब्रांचेस बची हैं इनको हम फेंकेंगे नहीं, सारी की सारी जो है मैं ब्रांचेस जो है इनकी कटिंग के तौर पे जो है मैं इनको लगा दूंगी। और कटिंग देखिए मैं कोकोपीट लिया है लगाने के लिए और जो है आ, पानी भी लिया है। तो पानी में भी हम प्रोपोगेट कर सकते हैं और डायरेक्टली जो है आप किसी भी प्रकार के सॉइल मीडियम में प्रोपोगेट जो है कर सकते हैं। और बात करें ब्रांचेस कितनी पतली होनी चाहिए, तो देखिए ये काफी पतली पतली है, तो क्या है कई बार जो है ब्रांचेस इतनी पतली भी जो है लग जाते हैं, तो मैं फेंकूंगी नहीं, जितने भी हो सकेगा सभी को जो है मैं कटिंग के तौर पे जो है लगा लूंगी। तो अभी जो इस तरीके से जो है बहुत सारे जो है पौधे जो है बना सकते हैं। तो ऐसे करके मेरे पास देसी hibiscus के बहुत सारे जो है पौधे मैंने प्रोपोगेट कर लिए हैं। कुछ तो मेरे पास है, बाकी जो है कुछ जो है मैंने शेयर कर लिए हैं, कुछ पार्क वगैरह में जो है लगा लिए हैं। तो देखिए मैं कटिंग ये लेके नहीं आई थी, एक्चुअली मैंने परचेज किया था नर्सरी से। तो बहुत सारे जो है पौधे बना के मैंने जो है शेयर भी किए हैं और पार्क वगैरह में भी जो है लगाए हैं। तो कितना अच्छा है ना, और एक से हम बहुत सारे पौधे बना सकते हैं इस सीजन में। तो देखिए इतने सारे जो है ब्रांचेस रेडी हो गए हैं। अब हाइट की बात करें कटिंग कितनी बड़ी होनी चाहिए, तो देखिए पाँच से छह इंच जो है कटिंग आप ले सकते हैं मिनिमम। तो कटिंग भी मैं लगा देती हूँ। और देखिए मैंने गुड़ाई करके गमले को साइड कर दिया। अब जब चाहे तो हम खाद दे सकते थे इस समय, लेकिन क्या है गमले की मिट्टी बहुत ज़्यादा गिल्ली है, इसलिए मैंने गुड़ाई कर दिया। थोड़ा सा जो है मिट्टी में हवा लग जाए, धूप अच्छी तरीके से लग जाए, थोड़ा सा जो है ड्राई हो जाए मिट्टी, उसके बाद जो है हम खाद तो नहीं दूंगी अभी, रिपोर्ट करने के बाद ही जो इकट्ठे जो मैं जो भी पॉटिंग सॉइल है वो बनाऊंगी और इकट्ठे इनको जो है रिपोर्ट करूंगी। तो बस वन वीक के बाद जो है मैं इस पौधे को जो है निकाल के जो है रिपोर्ट कर दूंगी। इसी गमले में लगाऊंगी, लेकिन क्या है जड़ों को जो है कटाई छटाई करने के बाद जो है मैं लगाऊंगी। और कटिंग लगाने के बाद जो है हम इसके रख देंगे अंडर शेड में, यानी कि ब्राइट लाइट में रखेंगे, अंडर शेड में भी रखेंगे। बस हमने हवा से बचाना है। देखिए इस समय क्या होता है कि हवा बहुत तेज चलती है, तो कोई भी हम कटिंग लगाते हैं तो मेनली जो है हवा से बचाना होता है। अगर हवा के टच में या यानी कि जो कटिंग है हिलती रहेंगी हवा से, तो फिर क्या है नीचे जो है फंगस लग जाएगा और फिर कटिंग जो है चलेगी नहीं, उसमें जो है जड़ों का जो है विकसित जो है होगा नहीं।
तो चलिए हमारा तो काम हो गया है, तो आप भी फटाफट जो है ये सारे काम जो है कर लीजिए, प्रूनिंग कर लीजिए, इस समय बहुत अच्छा समय है।